हेलो नमस्कार दोस्तों आज का हमारा टॉपिक है विंडो 11 कैसे इंस्टॉल करते हैं वो देखेंगे और प्लीज गया यदि आप लोग अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया ता प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें चलिए शुरू करते हैं विंडो 11 Can label connect करने के बाद आपको क्या करना यहां पर रिफ्यूज डीज अपन कर लेना ही रिफ्यूज व्होने के बाद आपको क्या कराना यहां पर और सेलेकशन में रहने देना इसक्अ चैनल को चलिक करते हैं यहां तऱ से विंडो अपेन हो जाएगा अब resigned को सिलेक्ट करने और बाकी option highlight हो जाएगा इसके नीचे देखेंगा यहाँ पर आपको कोई changes नहीं करना है यहाँ पर पार्टिकल सेमे में यहाँ पर किलिक करके यदि आप GPT mode में करना चाहते हैं तो GPT mode सेलेक्ट कर सकते हैं मैं अपने case में MBR mode में करूंगा इसलिए मैं यहाँ पर MBR सेलेक्ट करना हैं यहाँ आप GPT mode में करना चाहते हैं यहाँ पर GPT mode में सेलेक्ट कर सकते हैं इसके बाद आपको क्या करना है यहाँ पर क्लिक करना है start पे click करते हैं इस तरह से warning देगा warning यह है कि आपके paint drive के अंदर कोई भी important data होगा उसको आप back up लेके रख लिजे क्योंकि जैसे ही यहाँ पे आप okay करेंगे तो आपके paint drive के अंदर जितना भी data होगा सारा format हो जाएगा तो इस चीज को आप ध्यान रखिएगा उसके बाद आपको क्या करना है यहाँ पे बूटेबल बना शुरू हो जाएगा यहाँ पे आपको कुछ second wait करना परेगा चलिए म यहाँ पे मैं कुछ second wait करता हूँ जब 100% complete हो जाएगा उसके बाद आपको आगे का प्रोसेस बताता हूँ जब 100% complete हो जाएगा तो यहाँ पे रेडी लिखा हुआ आजाएगा इसके बाद आपको क्या करना है यहाँ पे close कर देने के बाद आपको क्या करना है इस pen drive को उस system या laptop के अंदर connect कर देने जिसके अंदर आप window 11 install करना चाहते हैं चलिए मैं अपने case में इस pen drive को connect कर देता बूटेबल पेंडर connect करने के बाद आपको क्या करना है system को start कर लेने start होने के बाद जैसे first screen आते है तो आपको app 12 या app 8 प्रेश करके boot menu में आ जाना है हर एक company का अलग-अलग होता है boot menu में आने का key जैसे gigabyte में आप app 12 से प्रेश करके boot menu में आ सकते हैं आसूस में आप app 8 से प of section दिखेगा यहां पे आपको second दिखेगा एक normal एक user आपको क्या करना है usual लें आपको normal नहीं इसके बात इंटर कर देता हूं इसके बाद यह window open हो जाएगा अब आप यहां पर यही रहने दिजेगा time and current format आप यहां से changes करना चाहते तो यहां पर आप अपने हिसाब से select कर लीजेगा मां यहां पे इंडिया से हुँ इसलिए मां यहां पर इंडिया करूंगा यदि आप किसी और country से होंगे तो यहां पर यहां पर आपको क्या करने के बाद यह window open हो जाएगा अब यदि आपके पास की है तो यहाँ पे आपकी डाल लिजेगा यदि की नहीं है तो भी घबराने की जो तो नहीं है आपको क्या करना है I don't have product की इसके उपर आपको क्लिक कर देने हैं विंडो 11 प्रो 64-bit यह सबसे वेस्ट है इसी को आप हमेशा इंस्टॉल कीजिएगा वह ज्यादा अच्छा रहेगा बाद में यदि 86 बीट आएगा तो 86 बीट में भी यहीं सेम प्रोसेस होगा उसको इंस्टॉल करने के लिए चलिए मैं यहाँ पर विंडो 11 प्रो सेलेक्ट क कर लेता हूं इसके बाद यहाँ पर आपको नेक्स्ट पर क्लिक कर देने नेक्स्ट पर क्लिक करने के बाद यह विंडो ओपन हो जाएगा अब आपको क्या करना यहाँ पर टिक माक कर देने इसके बाद आपको नेक्स्ट पर क्लिक कर देने क्लिक करने के बाद यह विंडो दे देगा तो यहां पर ध्यान से select किजेगा यदि करें डिलिट करें तो उसके अंदर यतना data हो डिलीट हो जाएगा तो एक हीज़ा कोशिस किजेगा installation से पहले जिस arts NOAD के उन्स्टॉल करना है केबल वह ही connect करके रखिएगा बाकी को आप remove कर दीजेगा जिससे confusion नहीं होगा और आपका data भी safe रहेगा जैसे अभी मैं अपने case में एक ही hardx connect करके रखा हूँ यदि आपका case में एक से ज्यादा hardx होगा तो यहाँ पर एक से ज्यादा hardx दिखाएगा मेरे case में यहाँ पर दो partition था एक C था एक D तो मैं क्या कर होँ इसको यहाँ से delete कर रहा हूँ इस तरह से मैं यहाँ से इसको delete कर देता हूँ इसको भी select करके आपको क्या करना है यहाँ से delete कर दे अब हम क्या कर रहे हैं यहाँ पर new पर click कर रहे हैं new पर click करने के बाद यहाँ पर आपको option आ जाएगा अब आप यहाँ पर अपने हिसाब से select कर लिजेगा आपको CDB कितने GB का रखना है जैसे मेरे case में यहाँ पर आपको दिख रहा है 223 GB का hardix है वैसे 500 GB है लेकिन यहाँ पर अब जो बच गया इसको मैं D drive बना देता हूं यहाँ पर apply कर देता हूं यदि आपका जैदा graphics का काम है जैदा चीज का काम है तो आप 500 GB को CDB भी बना सकते हैं तो आप अपने हिसाब से आपका काम क्या है उसके हिसाब से size select कर सकते हैं partition create करने के बाद आपको क्या करना यह C ह आपके बाद ओकावाल better file MB है इसको अंदर इंस्टॉल नहीं हो सकता इसके अंदर इंस्टॉल होगा यहीं CDB बनेगा इसलिए आपको क्या करना है इसको इसके बाद आपको क्या करना है next पर किलिक कर देने next पर किलिक करते हैं यह इस्टॉल होना शुरू हो जाएगा तो आपको क्या करना है यहां पर बस आपको wait करना है बाकि process अटोमेटिक होगा जहां पर जो कुछ चेंजिस करना होगा कुछ किलिक करना होगा वहां पर मैं आपको बताऊंगा यह वीडियो बिना एसकीप का मैं आपको दिखा रहा हूं इसलिए मैं कोई भी पार्ट एसकीप नहीं करूंगा सारा फिनिस होने के बाद इस तरह से रियस्टार्ट के लिए आ जाएगा यदि आप रियस्टार्ट मैनुल नहीं करेंगे तो 3 सेकेंड के बाद आटोमेटिक यह रियस्टार्ट हो जाएगा रियस्टार्ट होने के बाद आपको क्या करना है फिर से बूट मेनु में जाके यहाँ पर हाट डिक से बूट कर देना है यदि आपका फस्ट बूट हाट डिक सेलेक्टर नहीं होगा तो आपको क्या करना है बूट मेनु में आने के बाद आपको मैनुल से यहाँ पर आपक को हाड़िक से बूट कर देना है यदि आपके केस में फ़र्स्ट बूट हाड़िक सेलेक्टेड होगा तो यह आपको करने की जोत नहीं है आटोमेटिक वो harddick से boot हो जाएगा इसके बाद ये window आ जाएगा आप देख रहें यहाँ पे just a moment लिखा हुआ आ गया यानि यहाँ पे आपको कुछ second wait करना है मैं सारा process step by step बताऊँगा कोई भी process skip नहीं करूँगा विन्डो इंस्टोलेशन होने के बाद last में इस तरह से window आते है तो आपको क्या करना है यहाँ पे कुछ second wait करना है कुछ second wait करने के बाद ये country आ जाएगा अब आप अपने हिसाब से यहाँ पे जो भी country सेलेक्ट करना चाहते हैं आप अपने हिसाब से यहाँ पे country सेलेक्ट कर लिजेगा उसके बाद यहाँ पे आपको yes पे किलिक कर दिने हैं इसके बाद यह window आज जाएगा आप अपने हिसाब से keyboard का layout यहाँ से select कर लिजेगा इसके बाद यहाँ पर यहाँ पर Yes पर किलिक कर देना है झाल झाल इसके बाद यह विंडो आ जाएगा आप यहाँ पे अपने डिवाइस का नाम रख लिजेगा जो भी आप नाम रखना चाहते हैं यहाँ पे आपको डिवाइस का नेम टैप कर देने इसके बाद यहाँ पे आपको नेक्स्ट पे क्लिक कर देने इसके बाद यह विंडो आ जाएगा अब आपको क्या करना है? यहाँ पे कुछ सकन्न वेट करना है अब आपको इस तरह से विंडो आ जाएगा? अब आप यहाँ पे क्या चीज के लिए यूज़ करना चाहते है? यदि आप रेस्नल के लिए यूज़ करना चाहते है तो आप रेस्नल सेलेट कर सकते है यानि तो आप वर्क या ओफिस के लिए यूज़ करना चाहते है तो पर मैं अपने case में personal के लिए यूज़ कर रहा हूं, यहाँ पर मैं personal select कर रहा हूं, आप अपने हिसाब से यहाँ पर दोनों में से कोई select कर लिजेगा, इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर next पर click करना है, इसके बाद यह window open हो जाएगा, आप यहाँ पर करने के लिए बोल रहा है तो आप बिना Microsoft के account से यहां पे आप कैसे sign-in कर सकते वह मैं आपको बताता हूँ इसके लिए क्या करना है यहां पे आपको sign-in ओप्सन दिखी जाएगा इसको पर क्या करना यहां पर नाम टैप कर देना जो भी आप यूजर नेम रखना चाहते वो नाम यहां पर आपको टैप कर देना है इस तरह से आप यहां पर नाम टैप कर दीजेगा इसके बाद यहां पर आपको नेक्सट पर क्लिक कर देना है इसके बाद यहां पर पासवर्ट रखन चाहते तो आप आउन भी रख सकते हैं मैं अपने केस में इसको हमेशा आउफ रखता हूं तो इसलिए मैं अपने केस में यहाँ पर आउफ करता हूं आप यहाँ पर अपने हिसाब से यहाँ पर देख के इसको आउफ कर सकते हैं उसके बाद आपको क्या करना है यहाँ पर एक झाल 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 इसके बाद आप देख रहें इस तरह से इंस्टॉलेशन कंप्लीट होने के बाद डेक्स्टॉप आ जाएगा अब आप यहाँ पर अपने हिसाब से यूज कर सकते हैं अब आप यहाँ पर अपने हिसाब से यूज कर लीजेगा और प्लीज गाई चैनल को सबस्क्राइब करें लाइक करें, सेर करें थैंक यू